कि किसी भी तरीके से सत्ता, पावर, शक्ति, ताकत, पैसा, धन, बल के नाम पे जैसे तैसे सरकार बना ले, केंद्र सरकार का कोई भी लाभ नहीं पहुंचा रहे हैं और खाली कहने के लिए डबल इंजन की सरकार है। धर्म कौन क्या मान रहे हैं, उनको अपना, उनका आज़ादी है, वो माने। तो सेकुलर विचारधारा से ही रह के राजनीति करना चाहिए, सब धर्म को सम्मान करना चाहिए।
आज संविधान दिवस है और इस संविधान दिवस के मौके पे बिहार की बात करें तो बिहार में आज पूर्व जो है केंद्रीय मंत्री उपेंद्र कुशवाहा के द्वारा आमरण अनशन किया गया था सरकार की नीतियों के खिलाफ। और दूसरी तरफ बात करें तो महाराष्ट्र में जिस तरीके से एनसीपी और बीजेपी का गठजोड़ देखा जा रहा था वो भी कहीं ना कहीं आज समाप्त हो गई, क्योंकि देवेंद्र फडणवीस की सरकार थी वो उन्होंने इस्तीफा दे दिया। और इसी क्रम में हम बात करेंगे मुकेश सहनी से। मुकेश सहनी जी, सबसे पहले हम बात करेंगे आपसे महाराष्ट्र की बात करेंगे, क्योंकि लगातार आप जो हैं एनडीए के को लेकर लगातार हम मतलब हमलावर रहते हैं। तो क्या महाराष्ट्र की जो घटना है, आज की जो घटना है, या फिर बात करें दो रोज़ पहले की जो बात हुई थी वहाँ पे, जिस तरीके से रातों रात शपथ लिया गया था और आज फिर इस्तीफा दिया जाता है, क्या कहेंगे?
नहीं, देखिए, महाराष्ट्र को लेके पूरे भारत के हर एक नागरिक को वहाँ जो सरकार बना अंधेरे में, वो हर व्यक्ति को पता था कि अंधेरे में सरकार बना, लोगों को अंधेरे में रख के ऐसे तरीके से, इस तरीके से सरकार बनाया जिस तरीके से संविधान अलाउ नहीं कर रहा है।
जी।
और आज संविधान दिवस है, हम तो यही कहेंगे कि संविधान का जीत हुआ है और महाराष्ट्र में जो तय था वही हुआ है, क्योंकि बहुमत उनके पास था नहीं। फर्जीवाड़ा, फर्जी के तरीके से रात को अंधेरे में सरकार बनाया, उनको भी पता था कि यहाँ पे हम सही नहीं हैं और वो उन्होंने कोशिश किया कि किसी भी तरीके से सत्ता, पावर, शक्ति, ताकत, पैसा, धन, बल के नाम पे जैसे तैसे सरकार बना ले, लेकिन वो उसमें वो सफल नहीं हो पाए हैं। और मेरा, मुझे मानना है कि बिहार, भारत के 135 करोड़ जनता का जीत है, संविधान का जीत है और एक अच्छे सरकार अभी बनाएंगे वहाँ पे शिवसेना के नेतृत्व में। मुझे आशा है, विश्वास है कि कांग्रेस पार्टी, एनसीपी सब मिलकर सरकार बनाएंगे और मुझे लगता है कि अच्छी तरीके से वहाँ पे संविधान को रक्षा करते हुए।
खुद यहाँ बताई है। शिवसेना की बात अगर आप करते हैं तो शिवसेना अक्सर जो देखा जाता है भाजपा से भी कठोर हिंदुत्व उसका हमेशा रहा है। तो क्या जिसकी पार्टी का जो नारा था, आ, आ, मतलब जिस तरीके से हिंदुत्व को जो है हमेशा प्रमोट किया जाता था, कांग्रेस जैसी सेकुलर पार्टी के लिए क्या उनके साथ रहना, क्या कहेंगे?
नहीं, देखिए, धर्म कौन क्या मान रहे हैं, उनको अपना, उनका आज़ादी है, वो माने, लेकिन देश में जिनको भी राजनीति करना है तो सेकुलर विचारधारा से ही रह के राजनीति करना चाहिए, सब धर्म को सम्मान करना चाहिए और समय के अनुकूल बदलाव होना चाहिए हर व्यक्ति में। हर मैं कहीं ना कहीं मैं ये चीज़ को बदलाव देख रहा हूँ और अच्छा संकेत है कि भारत के धरती पर ये अच्छा बदलाव है।
तो आप कहीं ना कहीं बदलाव मानते हैं?
इस तरीके से धर्म जिनको जो है वो अपनाए, उनको माने, उसमें कोई परहेज नहीं है, सबका अधिकार है। लेकिन राजनीति जब भी हो, हर व्यक्ति का वोट की आवश्यकता गिरता है। जब वोट गिरता है तो उस वोट के पेपर पे, नंबर पे किसी धर्म का नाम नहीं लिखा हुआ रहता है। इसलिए हर किसी को धर्म के राजनीति को छोड़कर, धर्म के चश्मे को छोड़कर एक सेकुलर विचारधारा से राजनीति करना चाहिए और देश के जनता को न्याय देना चाहिए, गरीब को सम्मान मिले, गरीब भारत के जो संविधान मिला उसके अनुकूल लोगों को संरक्षण मिले।
लेकिन क्या मुकेश जी विचारधारा मेल मेल तो नहीं खा रही, जैसे कि एक तरफ जिस तरह से भगवा को प्रचंड बढ़ावा, वहीं दूसरी तरफ कांग्रेस की सेकुलरिज्म, क्या लग रहा है मेल खा पाएगा कभी ये?
नहीं नहीं, देखिए, अब शिवसेना का कभी पॉलिसी नहीं रहा किसी को मार के राजनीति करने का, और कांग्रेस का भी वही राजनीति है, किसी को मार के राजनीति नहीं करना। हाँ, कुछ लोगों का ऐसा विचार बन जाता है कि हम किसी को मार के रा, राजनीति कर ले, तो वो दौर आज नहीं है। एक समय था राजा महाराजा का दौर चलता था तो एक दूसरे कबीला पे हमला करके एक दूसरे को ख़त्म करके वहाँ पे राज कायम करता था। लेकिन आज हमें हमारे पास संविधान प्राप्त हुआ, उन्नीस सौ उनचास में हमको अंबेडकर जी ने संविधान दिया है, तो संविधान में स्पष्ट लिखा है किसी को मार काट के आप राज को प्राप्त नहीं कर सकते। जनता को दिल के जीतिए और जनता अगर चाह लेगा आपको वोट देकर आपको देश का प्रधानमंत्री हो या राज्य का मुख्यमंत्री बनाने के लिए जनता आज की तारीख में ये है, तय किया है। तो इसी तौर पे ठीक है, अपनी राजनीति स्टार्टिंग में जिनका जो हो, लेकिन मुझे लगता है कि समाज के हित में और समय के अनुकूल बदलाव होना चाहिए और वो बदलाव मेरे को दिख रहा है।
तो ठीक है मुकेश जी, आपके अनुसार समय का अनुकूल बदलाव होना चाहिए, लेकिन उसी तरह बिहार की बात करते हैं तो लगातार आपके जो महागठबंधन के जो साथी हैं, चाहे वो हम हो, चाहे वो rlsp हो, चाहे वो आपकी पार्टी vip हो, लगातार मार्च करते हैं। कांग्रेस की पार्टी ने भी मार्च किया और सारे लोगों ने कहीं ना कहीं ये भी कहते हैं जो हम समर्थन में हैं।
हम्म।
लेकिन आज जो जिस तरीके से आमरण अनशन की बात सामने आई, सभी पार्टियों के जो अध्यक्ष थे वो कहीं ना कहीं मौजूद थे, लेकिन RJD की तरफ से देखा गया जो किसी को भेज दिया जाता है। क्या आपको लग नहीं रहा है जो अभी भी तैयारियों में कहीं ना कहीं आप लोग पीछे जा रहे हैं, कहीं ना कहीं एकता की कमी है? क्या कहेंगे मुकेश जी?
निश्चित तौर पे जब ऐसा महागठबंधन के साथी कोई भी कोई कार्यक्रम करे तो निश्चित तौर पे महागठबंधन के सभी साथी को मजबूती से उनको साथ साथ देना चाहिए ताकि उसका हौसला बढ़े और वो बेहतर तरीके से काम करे। तो आज उपेंद्र कुशवाहा जी खास करके बिहार के 12 करोड़ जनता के आने वाले भविष्य की चिंता कर रहे हैं और शिक्षा सुधार पे उन्होंने आज आमरण अनशन पर बैठे हैं। उनको बहुत बहुत धन्यवाद देता हूं कि बिहार के खास करके गरीब वर्ग के लिए सोचे हैं और बिहार के तमाम लोगों के लिए। और उसमें हमारे पार्टी की ओर से मैं खुद वहाँ पे हमारे कार्यकर्ता वहाँ पे उपस्थित रहे, जीतन राम मांझी जी उपेंद्र उपस्थित रहे, वहाँ पे मदन मोहन जी उपस्थित रहे, तमाम हमारे गठबंधन के सभी साथी वहाँ पे उपस्थित रहे।
जी।
हाँ, RJD राष्ट्रीय जनता दल से भी वहाँ पे विधायक गण उपस्थित थे।
जी जी।
हाँ, आपका जो इशारा है कि वहाँ पे बड़े सीनियर नेता तेजस्वी, हाँ तेजस्वी जी, हाँ नहीं वहाँ पे उपस्थित हो पाए, लेकिन मुझे जो जानकारी प्राप्त है कि वो झारखंड में चुनाव है और जो झारखंड में राष्ट्रीय जनता दल वहाँ पे चुनाव लड़ रहे हैं, उनके कई कैंडिडेट वो मैदान में चुनाव लड़ रहे हैं, तो वहाँ पे तैयारी में तेजस्वी यादव जी गए हैं और मुझे जानकारी प्राप्त है कि वो जब वहाँ से लौटेंगे तो वहाँ पे पहुँचेंगे और ये कार्यक्रम सफल होगा।
हाँ, प्रदेश अध्यक्ष रामचंद्र पूर्वे और भी अन्य जो वरीय नेता थे।
सरकार को झुकना ही पड़ेगा और हमने निर्णय लिया है कि सरकार दो दिन के अंदर में इस बात को समझे और उपेंद्र कुशवाहा जी का अनशन तोड़वाएं और वो बात को माने और उस पर काम करें। नहीं दो दिन में अगर वो अनशन समाप्त करवाते हैं तो उनतीस तारीख को मैं भी आमरण अनशन पे बैठूंगा और उपेंद्र कुशवाहा जी को कंधे से कंधे साथ दूंगा और उनतीस तारीख से मैं खुद आमरण अनशन पे बैठूंगा। वहाँ पे करो या मरो वही स्थिति होगा। सरकार हमारी बात माने या ना माने, हम जब तक हमारे शरीर में जान रहेगा तब तक हम लोग इसके लिए लड़ाई लड़ते रहेंगे। पहले अटल जी से एक पत्रकार ने पूछा कि आपके ये जो विरोधी आपके ऊपर बहुत उंगली उठाते हैं, तो उन्होंने उनका जवाब था कि ये हमारे विरोधी नहीं है, हमारी तीसरी आंख है, जो चीज़ हमसे नहीं दिखता है, जो काम हम नहीं कर पाते वही काम वो हमें दिखाते हैं और ये हमारे विरोधी नहीं है, हमारी तीसरी आंख है। आज का जो समय है उसमें माननीय बिहार के मुख्यमंत्री नीतीश कुमार जी इस बात से इत्तेफाक नहीं रखते हैं। वो आज हम लोगों को विरोधी नहीं मानते हैं, वो हम लोगों को तीसरी आंख भी नहीं मानते, वो हम लोगों को दुश्मन मान रहे हैं। हम लोग जो भी बात रखते हैं उस बात को ध्यान नहीं दे रहे हैं। तो कहीं ना कहीं जनता को समझने की आवश्यकता है। यही बात को लेकर हम आने वाले समय में 2020 में जनता के बीच में जाएंगे। जनता भी इस बात को बखूबी समझ रही है कि बिहार में जो स्थिति, खास करके केंद्र सरकार के कोई भी योजना बिहार में लागू सही तरीके से नीतीश कुमार जी नहीं कराते हैं। इसलिए नहीं कराते हैं कि गांव-गांव में मोदी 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 हो जाएंगे। उनको मालूम है कि हम अगर केंद्र सरकार का योजना लाभ गांव में दे, दे देंगे, मोदी मोदी हो जाएंगे, कल हमको कोई पूछेगा नहीं। और इस नाते बिहार में खास करके गांव में गरीब के बीच में केंद्र सरकार का कोई भी लाभ नहीं पहुंचा रहे हैं। और खाली कहने के लिए डबल इंजन की सरकार है, सही मायने में देखा जाए तो ये डबल इंजन की सरकार नहीं है, खाली नीतीश कुमार अपनी मनमर्जी कर रहे हैं और ऐसे सरकार को हम लोग आने वाले समय में बदलेंगे।
उनतीस तारीख को जो अगर मान ली सरकार बात नहीं मानती है तो आपकी स्ट्रेटजी क्या रहेगी, कैसे कैसे करेंगे?
वो अट्ठाईस तारीख तक अगर बात नहीं मान रहे, अनशन अगर नहीं तोड़ाया गया तो उनतीस तारीख को मैं अमरण अनशन में बैठेंगे। जब तक बात को, हमारी बात को मानेंगे नहीं तब तक हम लोग डटे रहेंगे। और आज हम उपेंद्र जी गए हम अनशन पर बैठे हैं, उनतीस को हम बैठेंगे। उसके बाद तमाम हमारे कार्यकर्ता साथी जितने भी हैं गठबंधन के लोग, वो लोग भी धीरे धीरे इस मुहिम में जुड़ेंगे।
तो ये हमारे साथ बातचीत करने के लिए मुकेश सहनी थे, जिनका कहना है जो सरकार अगर हम लोगों की बात या जो महागठबंधन जो यहाँ पे है उनकी बात अगर नहीं सुनती तो हम सरकार के खिलाफ आने वाले समय में अपने आंदोलन को तेज करेंगे। और साथ साथ इन्होंने ये भी कहा जो 29 तारीख को अगर सरकार 28 तारीख तक उपेंद्र कुशवाहा जी की बात अगर नहीं मानती तो इस तारीख को मैं खुद आमरण अनशन पे बैठूंगा सरकार की नीतियों के खिलाफ। बाकी देश और दुनिया की तमाम खबरों को आप देखते रहे एचडी न्यूज। नमस्कार।